अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Ramban Ras के बारे में। इस Ramban Ras के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, ये जो Ramban Ras है ये बहुत सारी कंपनियों का आता है, जैसे कि baidyanath, बेसिक आयुर्वेदा, आयुर्वेदा, तो और भी कई कंपनियों का आता है, तो आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए जो भी लोकल आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आप इसको ईजिली खरीद सकते हो, या फिर आपको ये आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर से नहीं मिलता है तो आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हो। तो मैं इसकी लिंक दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको जो है घर बैठे बैठे भी मंगा सकते हो। और ये जो है हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है और कोई भी इसमें हार्मफुल केमिकल यूज़ नहीं हुआ है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब अगर हम बात करें इसके इंग्रेडिएंट के बारे में, इस Ramban Ras में क्या क्या है, तो देखिए इसमें है कजली, वत्सानव, लौंग, काली मिर्च, जायफल, शुद्ध गंधक, शुद्ध पारद। इस प्रकार से इंग्रेडिएंट थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं कंपनियों के अनुसार। अब देखिए इधर मेन मेन जो इंग्रेडिएंट है उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब हम बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में, इसमें क्या क्या फ़ायदे हैं। तो देखिए ये आपका Ramban Ras जो है आपके जॉइंट्स के पेन के लिए काफ़ी अच्छा है। अगर आपको जोड़ों में दर्द रहता है तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हो, या फिर आपके जोड़ों में स्टिफनेस होती है या आपके जोड़ों में जकड़न टाइप का ऐसा लगता है आपको, तो उसमें आप ले सकते हो, या फिर arthritis है, आपको गठिया की बीमारी है तो उसमें भी ये फ़ायदा करता है। अब इसके अलावा ये आपकी हड्डियों के लिए काफ़ी अच्छा है और आपकी जो हड्डियों के जो लिगामेंट्स होते हैं, जो टेंडन्स होते हैं, उन सभी में जो है अच्छा होता है ये Ramban Ras और उनके लिए फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा आपके मसल्स के लिए भी ये अच्छा है और अगर आपको इनडाइजेशन की शिकायत है तो उसमें भी ये जो है Ramban Ras काफ़ी फ़ायदेमंद मेडिसिन होती है। अब इसके अलावा देखिए अगर आपको गाउट की समस्या है, अब गाउट में होता क्या है कि यूरिक एसिड बढ़ जाता है और अगर आपका यूरिक एसिड बढ़ जाए तो आपको गाउट हो जाता है, आपके जोड़ों में रेडनेस आ जाती है, ख़ास तौर से पैरों के जो जोड़ होते हैं या फिर उंगलियां होती हैं उनमें स्वेलिंग आएगी, रेडनेस होगी, दर्द करेंगे, इस प्रकार से गाउट में होने लगता है। या फिर आपको अस्थमा है तो अस्थमा में भी ये जो है फ़ायदेमंद होती है आपकी मेडिसिन। और अगर आपको खांसी चलती है या फिर आपके पेट में दर्द है तो पेट के दर्द को भी ये Ramban Ras मेडिसिन दूर करती है। इसके अलावा अगर आपको गैस की समस्या है, एसिडिटी की समस्या है या फिर आपका पेट फूलता है तो उसमें भी काफ़ी अच्छी मेडिसिन होती है। और अगर आपको constipation है, कब्ज़ है, उसमें ले सकते हो, या फिर दस्त लग रहे हैं तो उसमें भी फ़ायदा करती है। तो अगर हम बोलें तो पेट के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन है ये Ramban Ras. इसके अलावा अगर आपको बुखार आता है तो उसमें भी फ़ायदा करती है और वात और कफ को ये बैलेंस करने का काम भी करती है मेडिसिन आपकी Ramban Ras. तो इधर जो है मैंने इसके मेन मेन फ़ायदे थे उनके बारे में बता दिया है।
अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में कैसे लेना होता है। तो देखिए, एक टेबलेट आपको सुबह और एक टेबलेट आपको शाम को लेना है, मतलब एक दिन में मैक्सिमम इसको दो बार तक लेना है और इसको कुछ भी खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा। अब देखिए, इसको आप शहद के साथ ले सकते हैं या फिर हल्के गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं। अब इसको जो है मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए ये मेडिसिन नहीं है और जो प्रेग्नेंट लेडी है तो प्रेग्नेंट लेडी के लिए भी ये मेडिसिन नहीं है। अब हम बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। तो देखिए, इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी इसको लेने के बाद अगर आपको कुछ हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसको लेना बंद कर सकते हैं और चाहें तो डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब देखिए, इधर जो है पहले से आप कोई मेडिसिन ले रहे हैं जैसे कि एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं, नहीं तो बिल्कुल ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको करना क्या है कि आपने कोई भी एलोपैथी मेडिसिन अभी खाई तो उसके दो से तीन घंटे बाद आप इस Ramban Ras tablet को ले सकते हो। अब देखिए, इसको कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। हालांकि आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए, या फिर लंबे समय तक भी ले सकते हैं, लेकिन वो लेना है तो डॉक्टर की सलाह से। अब रिजल्ट के बारे में बात करें तो देखिए, कम से कम आप इसको एक महीना लेके देखिए, एक महीने बाद आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा या रिजल्ट जरूर मिलेगा इस Ramban Ras का। अब इधर देखिए, मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा। अगर आप ये Ramban Ras मेडिसिन लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है और जो जंक फूड होता है ये सब नहीं खाना है। जंक फूड, फास्ट फूड, ज़्यादा मीठा खाना, ऑयली खाना, मैदे से बनी चीज़ें, ये सब नहीं खाना है। ये सब आपके हेल्थ के लिए बेकार होता है। इसके अलावा आपको एक हेल्दी डाइट लेना है और एक हेल्दी लाइफ स्टाइल रखिए। और आप जो डाइट लेते हैं ना तो थोड़ी सी न्यूट्रिशनल डाइट लीजिए जिसमें कि विटामिन्स ज़्यादा होते हैं, मिनरल्स होते हैं, क्योंकि अगर विटामिन्स मिनरल्स की कमी होने लगती है ना तो बहुत सारी बीमारियां भी हमको होने लगती हैं। और जैसे कि कैल्शियम हो गया, कैल्शियम आप ज़रूर लीजिए, बहुत अच्छा जो है एक मिनरल्स होता है। विटामिन डी ले सकते हैं। तो मिनरल्स, विटामिन्स, इन सभी का जो है आपको ख्याल रखना है, अच्छी डाइट लेनी है। अब इधर देखिए, इसके अलावा आप एक्सरसाइज करिए, हल्की फुल्की एक्सरसाइज करेंगे तो आपकी जो हेल्थ है वो अच्छी रहेगी। और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो पैदल चल सकते हैं, वॉकिंग कर सकते हैं या फिर योगा भी कर सकते हैं। तो ये मेरी अगर आप एडवाइस फॉलो करोगे तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा इस Ramban Ras का। तो मेरा वीडियो इधर ही खत्म होता है। अगर आपको इस टाइप से और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.